पालेज नारेश्वर हाईवे पर गेर कानूनी तौर पर रेती खनन के बाद ट्रकों की आवाजाही हो रही है जिसके खिलाफ मूल नीवासी एकता मंच की और से आज ये गेर कानूनी रेती खनन को रोकने के लिए एक आंदोलन किया जाने वाला था यानि की रस्तारों को सबी ट्रकों को रोकने की कोशिश की जाने वाली थी लेकिन एन वक्त पहले पुलिस की और से जो ये मूल नीवासी एकता मंच है उनके सदस्यों को नजर कैद कर लिया गया जिसके बाद इन सभी सदस्यों ने विरोध प्रदर्शन किया है आपको बता दे कि नर्मदा नदी के किनारे से गैर कानूनी तोर पर रेती खनन हो रहा है और इसके खिलाफ कई संगठन आवाज उठा रहे हैं और साथी में कई विधायक भी इसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं लेकिन पुलिस प्रशाशन जो आंदोलन कर रहे हैं जो रेती खनन को रोकना चाते हैं उन ल पूल निवासी एकता मंच के सर्दस्यों की और से विरोध प्रदर्शित किया और मीडिया के सामने प्रसाशन और पुलीस की पूल खुली थी चाहरे जाये कोई खोटी थती होई सरकारी ने नजर समक्ष तो सरकार यहां ध्ययां दूरी ने नीदे करोई परन्तु सरकारी ने वभिवेटिक प्रसाशन द्वारा एक काम गिरी ना करवा थी आमोय रस्तार होँ अंधुलणनी आजा जाहरात करिया थी अंने लोक्षाहिनी प्रशाषाशन द्वारा जारे कोई गेरकादे से क्रुथे थतु होई तो दरेक नागरिक नो मुडबुत अधिकार चे विरोद करवानों परन्तु आँ मुडबुत अधिकार नू खनन थहीरुँचे लोक्षाईनी हत्या थहीरुचे सरकार पोलिस प्रसाशन ने आगर दरी ने आ अंदोल ने रुपवानों घरकाईजे सर प्रयाद ना करेंचे लोक्षाहिने अंदर विरोध करो ये खुब अगत्तिरी बाबाद चे परन्तु विरोध ना करो दिदो आरी ते अमारी तता माची समाध ना अग्रेणियों पर अटकाईद करीचे बरुद जिलाना गणालोकोनी अटकाईद करीचे करजनतालोकाना गणायों अग्रेणियों आगेवनी अटकाईद करीचे आंधोल ने रुकोन प्रायद न करीके खेखेख, खरेकर आ सरकार ने पुलिस प्रशासन जे गुनेकारों छावराशन काम करी रही चे, कारण़ के नदीन इंदर पुलिया में बनाया चे, उना नर्मदा पची पुलिस प्रसाशने तदा सरकार आटली बजी तजवित धरी एनाज करता पुल्य तोड़ों में तजवित धरी होज तो आजे अमारा अंदलन करनी फरज नाव भी दे होज अन्ने सदर जो आवे पची पुल्य तोड़ों में नहीं तो आगामे दिवासों में अना करता अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें